सो traders, इस वीडियो में बात करने वाले हैं about nifty, bank nifty and हमारा fin nifty जिसकी कल एक्सपायरी होने वाली है वीकली। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइए कि जो हमने कल प्लान बनाया था, मैंने आपको डेड जोन, देखो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओगे नहीं, लाइक वगैरह करोगे नहीं तो मुझे आइडिया नहीं पड़ेगा कि आपको एग्जैक्टली कितना बेनिफिट हो रहा है। तो लाइक ज़रूर कर देना, प्लस कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए आज आपका दिन कैसा रहा, लेवल्स काम के थे नहीं थे, कितना आपने उसका यूटिलाइज किया, कितना प्रॉफिट बुक किया, क्या लॉस किया, या हर लेवल्स के ऊपर आप कॉल्स वगैरह बाय करते हो अभी फंस चुके हो, तो एक आइडिया आता है कि चलो मैं और कितना ज़्यादा हेल्प कर सकता हूँ आप लोगों के लिए। तो आपको लिखोगे नहीं तो तब तक मैं हेल्प, वो बोलते हैं ना कि डॉक्टर को अपनी जब तक आप अपनी तकलीफ नहीं बताओगे तो आपको वो सोल्यूशन नहीं दे सकता, आपको दवाई नहीं दे सकता। तो सेम सिचुएशन यहाँ पर भी है। अगर आप मुझे मेंटर भाई जो भी मानते हो कमेंट कर दिया करो कि आप ये सिचुएशन है, अब क्या करना चाहिए, तो मैं भले आपको रिप्लाई नहीं करूंगा बट रीड ज़रूर करता हूं। उसके रिलेटेड फिर कुछ टॉपिक पे कुछ मुझे वीडियो क्रिएट करना है जिससे आप सबको मेजोरिटी लोगों को हेल्प हो सके, तो वो मैं क्रिएट कर दूंगा। तो कमेंट और लाइक ज़रूर कर दिया करो। अब बात करते हैं bank nifty के लिए। तो देखिए जैसे कि आपको यहाँ पर पता है कि हम लोग पहले अपने डेड जोन के बारे में बात करेंगे, साथ में एग्जैक्टली मार्केट खड़ा कहाँ है वो भी चीज़ें डिस्कस करेंगे, कल कहाँ ओपनिंग होगा और हम क्या कर सकते हैं वो सब चीज़ें भी बात करने वाले। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डेड जोन। डेड जोन हम कैसे डिसाइड करेंगे? टॉप टू बॉटम। पहले हमारा डेड जोन था 41,170, अब जो हमारा डेड जोन है वो बन चुका है समवेयर अराउंड फोर्टी थाउजेंड, 40,000 आपका 880। थोड़ा सा मैं हल्का सा ऊपर रख रहा हूँ, ये लेवल्स के आसपास रख रहा हूँ। तो 40,880 जो है हमारा वो डेड जोन। डेड जोन क्या है, अगर कल का वीडियो नहीं देखा है तो हमने इसको नाम दिया हुआ है। अगर इन लेवल्स के ऊपर 5 मिनट या 3 मिनट चार्ट वगैरह कैंडल क्लोज देता है तो हम लोग बोलेंगे कि हाँ बॉस, ये जो सेल ऑफ आया हुआ है उसकी कोई वैल्यू नहीं है, अब यहाँ पर क्लोजिंग आ चुकी है, अब हमको यहाँ पर buy on dip, buy on dip, buy on dip plan करना है, सिंपल। तो 40,880 याद रखना है। यहाँ पर मैं आपको तीनों का डेड जोन देने वाला हूँ, nifty का भी और आपका fin nifty का भी देने वाला हूँ। कल एक्सपायरी है तो स्पेशली वो आपको काम आ सकती है। अब बात करते हैं कि लेट्स से कल मार्केट फ्लैट ओपनिंग होता है या gap up, gap down opening होता है या गैप अप ओपनिंग होता है, तो तीनों ही सिचुएशन में हमको क्या करना है। देखो मार्केट डाउन ट्रेंड के अंदर है, स्मार्ट एंट्री क्या होगी, मार्केट को रिट्रेस करने देना है, तो आप यहाँ पर सेल कर सकते हो। अब एग्जैक्टली बेस्ट अवेलेबल ऑप्शन क्या है जहां पर हम लोग सेल कर सकते हैं, कौन सा लेवल है वो मैं आपको समझाता हूँ। देखो मल्टीपल रीजंस के साथ मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा। थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट कर देता हूँ। एक मैं यहाँ पर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूं लाइक दिस, ठीक है। अब यहां पर ध्यान से समझना ट्रेडर्स, कैसे मल्टीपल रीजंस हम ऑलरेडी एक दिन पहले से एक जोन डिसाइड करके रख सकते हैं कि नेक्स्ट डे पे अगर इस एरिया में आता है मार्केट तो हाई प्रोबेबिलिटी हमको एक अच्छा सेटअप और ट्रेड वगैरह मिल सकता है। देखो ये हो गया सपोर्ट, ये हो गया सपोर्ट, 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 फाइनली यहाँ पर हो गया ब्रेक, ठीक है। ब्रेक करने के बाद जब दोबारा यहाँ इस लेवल्स के आसपास आएगा, मैं आपको लेवल बता देता हूँ, समवेयर अराउंड 39,960, ठीक है, क्या करेगा कमेंट में फटाफट लिख के बताइए। यहाँ पर हमको करेगा वो रिजेक्शन फेस करेगा यहाँ पर bank nifty. तो ये आपका हो गया रीजन नंबर वन कि हम यहाँ पर सेलिंग देखने वाले हैं। रीजन नंबर टू, ध्यान से समझो, 39,960 मतलब ये 40,000 के अंदर आता है, तो 40K जो एक साइकोलॉजिकल नंबर आता है जहां पर अब स्ट्रांगली सेलर्स बैठे होंगे तो वो ऊपर जाने देंगे नहीं। रीजन नंबर थ्री, अगर मैं top to bottom Fibonacci draw करता हूं तो यहां पर क्या आ रहा है, इसी लेवल्स के आसपास 23.6% का रिजेक्शन बैठ रहा है। तो ये इस जोन पे कल मार्केट गैप अप खुले, फ्लैट खुले, गैप डाउन खुले, इस जोन के आसपास अगर मार्केट आता है तो क्या प्रोबेबिलिटी है, बहुत ज्यादा हाई प्रोबेबिलिटी आपको एक रिजेक्शन फेस करते हुए यहाँ पर दिखा सकता है। रिजेक्शन डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट मोर देन इनफ है। स्टॉप लॉस कितने पॉइंट्स का रखेंगे, 70 पॉइंट्स का। करना क्या है, कल मार्केट कहां भी खुलने दो, इस लेवल्स के आसपास आता है, 70 पॉइंट्स के आसपास हम स्टॉप लॉस रखेंगे। छोटे टाइम फ्रेम पे एक हल्का फुल्का डबल टॉप पैटर्न देख लिया, एंगल देख लिया हमने, या लोअर हाई लोअर लो कुछ ब्रेकडाउन जैसे बनते हुए दिख गया इनमें से, या हेड एंड शोल्डर पैटर्न आपका जो फेवरेट है, मेरा फेवरेट है, वो दिख गया कुछ यहाँ पर, हम वहां पर सेलिंग करेंगे। 70 पॉइंट्स के आसपास का अपना स्टॉप लॉस होगा। टारगेट हम क्या प्लान करेंगे, मिनिमम आपका 150 से 200 पॉइंट वन रेशो टू बिंदास बना के यहाँ पर बैठ जाना। मार्केट फ्लैट एकदम कंटिन्यूस डाउन साइड गया है, रिट्रेसमेंट आने का चांस है यहाँ पर। इस लेवल्स के आसपास हम सेलिंग प्लान कर सकते हैं। सेलिंग प्लान आप यहाँ पर भी कर सकते हो, यहाँ पर भी कर सकते हो, जब तक आपका 40,880 इस लेवल्स के नीचे ट्रेड कर रहा है तो आप सिर्फ सेलिंग प्लान करना। देखो आपको ना यहाँ पर थोड़ा क्लैरिटी रखना पड़ेगा। कोई कोई लोग क्या सोचता है ना, मैं आपको समझाता हूँ, ये मैं भी सोचता था, ऐसा कोई वो नहीं है कि भाई आप लोग में कुछ गड़बड़ है या क्या, नहीं, हर कोई ऐसा सोचता है। मार्केट कल गैप अप खुल गया या फ्लैट ओपनिंग खुल गया तो सर ये 100-150 पॉइंट हम लोग क्यों यहाँ पर 200 पॉइंट छोड़ दें, इसको भी तो कैप्चर करना है। नहीं ट्रेडर्स, ट्राई टू अंडरस्टैंड, खुद को क्लैरिटी दोगे ना तो उतना ज़्यादा ईजी होता है मार्केट से पैसा कमाना। हर एंगल को, हर मूव को कैप्चर नहीं करना होता है। डाउन ट्रेंड के अंदर है, सपोर्ट ब्रेक हुआ है, just sit down and relax. आपको एक जोन मार्क करके रखा है आपने, उस लेवल्स के आसपास आएगा, आपको सिर्फ देखना है डबल टॉप पैटर्न बने, एंगल बने, हेड एंड शोल्डर पैटर्न वगैरह बने, बस उस लेवल्स के आसपास 70 पॉइंट्स के आसपास का आपका स्टॉप लॉस होगा। वन रेशो टू का आपके पास ऑलरेडी टारगेट है। मेहनत और ज्यादा करने की जरूरत ही नहीं है। आप मेहनत आपको तब लगती है जब आपको यहाँ से 100-150 पॉइंट जो ऊपर जाएगा वो भी कमाना है, फिर रिट्रेसमेंट भी कमाना है, फिर थोड़ा बहुत ऊपर या थोड़ा बहुत नीचे जाएगा वो भी कमाना है। अल्टीमेटली क्या हो रहा है आज तक, लॉस ही लॉस हो रहा है। वो लॉस क्यों हो रहा है? क्योंकि हमको दोनों साइड खेलना है, बैटिंग भी करनी है और बॉलिंग भी करना है। और हम ये उम्मीद करते हैं कि हम बैटिंग में भी चौके छक्के मारे और बॉलिंग में भी हर बॉल पे लोगों को बोल्ड करें। ऐसा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। तो या तो एक अच्छा बैट्समैन, मतलब या तो बुलिश के हिसाब से देखो कि हाँ चलो यहाँ पर फिर नीचे की तरफ आया तो डबल बॉटम पैटर्न जैसा बना तो मैं यहाँ पर बाय करूंगा, या तो मार्केट डाउन ट्रेंड के अंदर है जो एक सिस्टमेटिक वे में ट्रेड होता है, बेरिश के हिसाब से हमको देखना है, ये हमारे पास डेड जोन है, तो इससे थोड़ा इन लेवल्स के आसपास आपको वेट करना है। बात करते हैं हम लोग nifty के ऊपर। देखो, और हाँ, अट्रैक्टिव जो ज़्यादा है ना वो bank nifty है और आपका fin nifty है। nifty में इतना ज़्यादा कुछ अट्रैक्टिव मुझे नहीं दिख रहा है, बट स्टिल मैं आपको समझा देता हूँ, डेड जोन बता देता हूँ। इसके साथ जैसे मैंने आपको बताया ना अभी एग्जांपल bank nifty में हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं, तो nifty का वैसा मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ। सबसे पहले डेड जोन हम डिस्कस करेंगे, टॉप टू बॉटम हमने ड्रॉ कर दिया। यहाँ पर डेड जोन आता है हमारा समवेयर अराउंड यहाँ, विच इज ऑलमोस्ट आपका seventeen thousand, seventeen thousand five hundred, ठीक है। ये है आपका लेवल जहां पर हम लोग इस लेवल्स पे अगर मार्केट आता है तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि अगर इसके ऊपर तीन मिनट का कैंडल क्लोज वगैरह दे दिया, पांच मिनट का क्लोज दे दिया, तो फिर आपको यहाँ पर buy on dip, buy on dip वगैरह प्लान करना है। अब बात करते हैं कि कल market gap up, flat opening या थोड़ा बहुत गैप डाउन खुलता है तो हम उस लेवल्स पे हम लोग क्या करने वाले हैं, कैसे प्लान करने वाले हैं। सिंपल, अगेन यहाँ पर क्या करेंगे, देखो ये क्या था, ये सपोर्ट लेवल था, ठीक है, ये सपोर्ट था, मार्केट ने यहाँ ब्रेक किया है। कल थोड़ा बहुत फ्लैट ओपनिंग और गैप अप ओपनिंग होने के बाद थोड़ा बहुत इस लेवल्स के आसपास आता है सेवनटीन थाउजेंड टू सेवेंटी, ठीक है, सेवनटीन थाउजेंड टू सेवेंटी के आसपास आता है, तो हम यहाँ पर सेल प्लान कर सकते हैं। दो रीजंस आपके रेडीमेड है, एक support will act as an resistance, दूसरा 23.6% का यहाँ पर रिजेक्शन बैठ रहा है। अच्छा खासा मार्केट ने फॉल किया है, हर अप मूव के ऊपर आपको एक अच्छा खासा सेलिंग देखने के लिए मिलेगा। ऊपर के लेवल्स पे काफी लोग फंसे हुए हैं, इतना इजीली मार्केट कवर नहीं करने वाला। कवर करेगा तो 17,500 को ऊपर निकलने दो, मार्केट को प्रूव करने दो, फिर जाके हम बाइंग प्लान करेंगे। जब तक मार्केट खुद सेलिंग के हिसाब से चल रहा है तो हम एक लेवल्स के आसपास 17,270 जैसा है, इस लेवल्स के आसपास हम लोग sell on rise, sell on rise he plan करेंगे। फ्लैट खुलता है, गैप अप खुलता है, गैप डाउन खुलने दो, ये लेवल्स पे आया तो हम यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न छोटे टाइम फ्रेम पे angle, head and shoulder pattern ये सब वगैरह देखते हुए एक छोटी सी कंफर्मेशन लेते हुए हम लोग यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। 40 पॉइंट्स के आसपास का आपका स्टॉप लॉस होगा। टारगेट आप प्लान कर सकते हो आज का closing will be your first target. Next target आपका जो कल आज का जो बॉटम है वो आप प्लान कर सकते हो, ये आराम से आपका one ratio three, one ratio four आपको इजीली दिला सकता है। बात करते हैं हम लोग यहाँ पर fin nifty के ऊपर। देखो fin nifty में भी यहाँ पर क्या है, fin nifty ने यहाँ पर ये सपोर्ट लेवल था, ये दिख रहा है आपको, ये आपका support, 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 finally इसने ब्रेक कर दिया। ऊपर से क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर, ये टॉप से लेके बॉटम तक हम यहाँ पर ड्रॉ करेंगे हमारा फिबोनाची। तो जो डेड जोन हमारा आता है वो आता है 18,120। इसके ऊपर अगर 5 मिनट वाली कैंडल या 3 मिनट वाली कैंडल क्लोज देती है तो ही हम यहाँ पर buy on dip, buy on dip, buy on dip यहाँ पर हम प्लान करेंगे। ओके, ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट। जैसे ही कल के दिन पे मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर के लेवल्स पे आता है, गैप अप खुले, फ्लैट ओपनिंग या थोड़ा बहुत गैप डाउन खुले, तो इस लेवल्स पे ध्यान रखिएगा ट्रेडर्स, हम यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। जो लेवल आता है समवेयर अराउंड 17,790, यहाँ ये लेवल, ये लेवल अगेन एक्ट कर सकता है एज एन सेलिंग के लिए। फिबोनाची का रिजेक्शन बैठ रहा है 17,790, ये लेवल हो जाएगा हमारा सेलिंग के लिए। फिबोनाची का रिजेक्शन है, support will act as an resistance. इसको आप चाहिए तो ऐसा ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ कर सकते हो इफ यू वांट। यहाँ पर इसको हम हटा देते हैं, देखिए इसको आप एज एन ये ऐसा एक जोन भी मार्क करके रख सकते हो। अब ये ऐसा, ठीक है, जब दोबारा जब मार्केट इस लेवल्स के आसपास आएगा तो it will act as an resistance. तो ये लेवल हो जाएगा हमारा सेलिंग वाला एरिया। 50 पॉइंट्स के आसपास का हम यहाँ पर स्टॉप लॉस प्लान करेंगे। टारगेट जो होगा आज का जो हमारा क्लोजिंग है उस लेवल्स के आसपास, यहाँ पर उससे ज्यादा एक्सपेक्ट मत करना। अगर फ्लैट ओपनिंग या गैप अप ओपनिंग होने के बाद ऊपर जा रहा है ना मार्केट, तो हम यहाँ सेलिंग करेंगे, तो इससे बड़ा ज्यादा एक्सपेक्ट मत करना टारगेट। यहाँ पर हो सकता है कि एक बार मार्केट थोड़ा होल्ड करने की कोशिश करे। मंडे के दिन पे ट्रेंडिंग हुआ है तो ट्यूसडे के दिन पे थोड़ा हल्का फुल्का मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मार्केट थोड़ा साइडवेज। हाँ, अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुल जाता है तीनों ही केस में, चाहे वो nifty हो आपका, चाहे वो आपका bank nifty हो, चाहे आपका fin nifty हो, तीनों ही केस में अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है तो मार्केट थोड़ा वॉयलेंटली आप बोल सकते हो इसमें थोड़ा एक्ट कर सकता है। उसके पीछे का रीजन है मैं आपको समझाता हूँ ट्रेडर्स। देखिए देखिए ट्रेडर्स, अगर मैं इसको थोड़ा जूम आउट करके आपको दिखाता हूँ तो इसके बाद 17,000 ये आपका जो 100 वाला लेवल है, इसके बाद जो नेक्स्ट स्टॉप आता है वो समवेयर अराउंड 16,960 के आसपास, जो ये आपको सपोर्ट दिख रहा है ना यहाँ पर इस लेवल्स पे 16,960 का, जो थोड़ा सा काफी ज्यादा दूर है। यहाँ पर अगर लेट से कल के दिन में मार्केट 100 पॉइंट के आसपास नीचे खुलता भी है, फिर अगेन यहाँ पर आपको थोड़ा वॉलेटाइल होते हुए दिखाएगा। सेम चीज अगर हम लोग bank nifty में डिस्कस करें तो bank nifty का जो नेक्स्ट स्टॉप है इसके बाद जो आज का बॉटम है उसके बाद जो नेक्स्ट स्टॉप आके रुकता है वो डायरेक्टली आपका यहाँ से 1000 पॉइंट नीचे, मतलब समवेयर अराउंड thirty nine, thirty eight thousand, thirty eight thousand six fifty वाले जोन के आसपास यहाँ पर आपको मार्केट आते हुए दिख सकता है अगर गैप डाउन खुलता है तो। तो ये डिपेंड करता है कि कंटिन्यूस फॉल के बाद गैप डाउन करने के बाद और हम लोग यहाँ पर एक्सपेक्ट करें कि और नीचे जाएगा और नीचे जाएगा। मैं जस्ट आपको ये लेवल्स बता रहा हूँ कि इतना ज़्यादा डिफरेंशिएट है। अगर लेट से अभी क्लोजिंग हुआ है हमारा 39,600 पे, लेट से कल मार्केट गैप डाउन खुलते हुए 39,400 पे खुलता है, तो उसके बाद जो नेक्स्ट स्टॉप आता है आइडियली जहां पर हम ट्रस्ट कर सकते हैं कि मार्केट अब यहाँ से रिबाउंड ले सकता है, मार्केट रिवर्स कर सकता है, वो लेवल आता है ये। तो ये बहुत ज़्यादा डिफरेंशिएट है, लगभग लगभग साढ़े सात सौ आठ सौ पॉइंट की मैं डिफरेंशिएट की यहाँ पर बात कर रहा हूँ। तो इट्स बेटर कल मार्केट फ्लैट खुले, गैप अप खुले, तो जैसे ही थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट करता है तो हम इस लेवल्स के आसपास प्लान कर सकते हैं। छोटा सा स्टॉप लॉस होगा, टारगेट हम प्लान करेंगे जो आज के बॉटम्स बने हुए हैं, that can act as an support. यहाँ पर ऊपर जाने के बाद एक ये लेवल्स पे आसपास आएगा, मतलब मैं यहाँ पर ये बोल रहा हूँ आपको, थोड़ी सी वीडियो बड़ी बन जाएगी बट इट इज ओके, कि आपको यहाँ पर समझाना, देखो यहाँ फ्लैट ओपनिंग या गैप अप ओपनिंग होता है, इस लेवल्स के आसपास रिजेक्शन फेस करते हुए मार्केट अगर नीचे आता है तो यहाँ पर एक और पॉज लेने की कोशिश करेगा, डबल बॉटम पैटर्न बनाने की कोशिश करेगा। ट्रैप करने के बाद फिर मार्केट और नीचे की तरफ जा सकता है। That is the valid thing जिसको हम लोग इजीली प्लान आउट करते हुए पैसा कमा सकते हैं। अगर यहाँ पर गैप डाउन खुल गया बहुत सारा, मतलब बहुत अच्छा खासा नीचे गैप डाउन खुल गया, तो उस केस में हम अपना फिबोनाची यहाँ लगाएंगे और प्लस जो आज का क्लोजिंग है, आज का जो बॉटम है, this will act as an resistance. फिर हम इस लेवल्स पे प्लान करेंगे, छोटा अपना स्टॉप लॉस होगा और टारगेट होगा कल का जो ओपनिंग होगा गैप डाउन वाला। I hope the point is clear. Selling ही करना है, डेड जोन का ध्यान रखिएगा, उसके ऊपर निकलेगा तीन मिनट या पाँच मिनट वाली कैंडल क्लोज देगा, उसके बाद ही अपना अपन को गियर चेंज करना है सेलिंग से, फिर हम लोग buy on dip, buy on dip plan करेंगे। Thanks for watching, will see you in the next video.